Exam Khabri में दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, हम कानपुर के चिड़ियाघर आए हुए हैं। जैसे कि आपने सोशल मीडिया में काफ़ी वीडियोस वायरल देखी होंगी arif और saras की दोस्ती के बारे में। तो आज हम आए, देखिए दिखाते हैं आपको आखिर arif का saras क्या कर रहा है, arif का saras यहाँ है कि नहीं है, तो सारी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों
ये देखो दोस्तों, कानपुर चिड़ियाघर में arif का दोस्त saras कैसे तड़प रहा है, पल पर फैलाकर। बिल्कुल arif के वियोग में बिल्कुल क्या हालत हो गई है saras की, आप देख सकते हैं दोस्तों। कानपुर चिड़ियाघर पे ये saras को रखा गया है। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, ये पास ही आ रहा है हमारे। ये दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पास में आगे saras का क्या हाल हो रहा है। इस चिड़ियाघर में कानपुर के रखा गया है, बाड़े में बंद करके कैद करके रखा है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल saras arif का दोस्त जो कि arif से बिल्कुल अलग कर दिया गया है, कानपुर चिड़ियाघर में रखा गया है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पर कैसे saras बिल्कुल arif की याद में तड़प रहा है। बिल्कुल आप देख सकते हैं दोस्तों। आगे और दिखाते हैं हम आपको। देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल कानपुर चिड़ियाघर में ये arif का दोस्त saras यहाँ पर आप बिल्कुल देख सकते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल कानपुर के ये चिड़ियाघर में रखा गया है।
दोस्तों यहाँ पर दो saras दिख रहे हैं, एक saras वहाँ पर, यानी टोटल तीन saras आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर। लेकिन इनमें से हमें कोई ऐसा नहीं लगता कि arif का saras हो। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि arif के saras की निशानी सबसे बड़ी ये थी कि उसका एक पैर में चोट लगी थी, चोटिल अवस्था में था, वो एक पैर से ही खड़ा होता था। तो मुझे नहीं लगता कि arif का saras है। और दोस्तों मैं बता दूं आपको कि अगर वो बताया जा रहा है कि क्वारंटाइन रखा गया, पंद्रह दिन तक उसको क्वारंटाइन में रखा जाएगा, यानी कि पक्षियों का जो हॉस्पिटल होता है वहाँ पर रखा गया है। तो ये मुझे arif का saras तो नहीं लग रहा है, क्योंकि सबसे बड़ी उसकी जो निशानी थी पैर में चोटिल अवस्था में था।
जैसा कि आप लोग सब लोगों को पता है कि जो मेरा दोस्त था saras, उसको वन विभाग की टीम एकाएक आती है और लेकर चली जाती है समसपुर पक्षी विहार, और पीछे पीछे हम भी जाते हैं उसको देखने के लिए, मिलने के लिए। फिर थोड़ी देर देखने के बाद वहाँ से हमको वापस कर दिया जाता है और कहा जाता है कि बीस पच्चीस दिन आप यहाँ दिखाई मत पड़ना, क्योंकि आप इससे मिल नहीं सकते अब। फिर एक दिन अचानक पक्षी वहाँ से उड़ के पास वाले गांव में जाता है और जहाँ कुछ जंगली कुत्ते उसको और कुछ जंगली जानवर उसके ऊपर हमला बोल देते हैं, जहाँ एक लड़का अपनी जान पे खेल के उसकी जान बचाता है।
और उसकी जान बचाता है और फिर अपने घर ले जाता है। और घर ले जाने के बाद फिर उसको दाल चावल सब्जी रोटी यही खिलाता है। तब तक पूरे गांव में मतलब हल्ला हो जाता है कि वो arif वाला दोस्त यहाँ पे आ गया है। फिर गांव में से एक आदमी किसी वन विभाग की टीम को सूचना दे देता है, जो समसपुर पक्षी विहार सलवन में है। सूचना देने के बाद फिर टीम आती है वहाँ की, उसको दोबारा ले जाके वहाँ पे बंधक बना दिया जाता है। किचन में बंधक बना के लगभग उसको अड़तालीस घंटे तक वहाँ रखा जाता है। जब वो पक्षी कुछ खाता नहीं, सिर्फ पानी पी रहा था, तो वन विभाग के हाथ पांव फिर से फूलने लगते हैं। उसके बाद उसके लिए और कोई दूसरी व्यवस्था के करने लगते हैं। फिर एक दिन अचानक लखनऊ की चिड़ियाघर की गाड़ी जाती है और उसमें कैद करके, उस लखनऊ चिड़ियाघर की गाड़ी थी पर उसको कानपुर चिड़ियाघर में ले जाकर कैद कर दिया जाता है, जहां वो एक पिंजड़े में बंद है, बहुत ही परेशान है। आप लोगों ने वीडियो देखी होगी सोशल मीडिया पे, कैसे खड़ा था, मुंह खोले हुए वो हाँफ रहा था, इधर उधर हमको ही ढूंढा करता है। और वहाँ पे उसका उसका भोजन नहीं मिल पा रहा, दाल चावल सब्जी रोटी। अब ऐसे में क्या करना चाहिए क्या नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा, बहुत परेशान है हम। और आप लोग सपोर्ट करिए ताकि वो जल्दी से जल्दी हमको वापस मिल जाए।
कि एक तो अच्छाई की उन्होंने, ऊपर से उनके ऊपर केस हो जाता है तो आदमी कितना परेशान हो जाता है, ये आप देख सकते हैं दोस्तों। तो यही है arif और saras की दोस्ती, आपको एक मिसाल कायम करके रखी हुई है। आखिर एक पक्षी एक इंसान की जो इस तरीके से दोस्ती आपने देखी है सोशल मीडिया में, आपने शायद ही कभी किसी को देखी होगी। तो दोस्तों I hope को आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। I hope कि आप लोग arif भाई के साथ सपोर्ट में खड़े होंगे और arif और saras को एक करने की बिल्कुल कोशिश पूरी जारी रहेगी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक की जय हिंद, वंदे मातरम।